नमस्कार, मैं रानी गुप्ता cureyen Ayurveda में आपका स्वागत करती हूँ। एक बार फिर से हाजिर हूँ एक खास प्रोग्राम के साथ। हम अक्सर इस cureyen Ayurveda के चैनल के थ्रू आपको जानकारी देते हैं कि आप कैसे घर बैठे बीमारियों से निदान पा सकते हैं, साथ ही कैसे आप बिना डॉक्टर के परामर्श लिए अपनी सेहत का खास ख्याल रख सकते हैं, साथ ही अपनी डाइट को कैसे फॉलो करते हैं। लेकिन आजकल की बदलती लाइफस्टाइल को देखने की बजाय अगर लोग अपनी सेहत पर ज़्यादा ध्यान दें तो इससे अपनी बीमारियों को अपने शरीर में न्योता देने से रोक सकते हैं। साथ ही अगर देखा जाए तो आज के समय में पुरुषों से अधिक महिलाएं अधिक समस्याओं से ग्रसित नजर आती हैं। साथ ही कई ऐसी बीमारियां उनके अंदर पनपनी शुरू हो जाती हैं जिससे अपनी जान से हाथ तक धो बैठती हैं। जी हाँ, आज के इस खास प्रोग्राम में हम बात करेंगे महिलाओं में गर्भपात होने की समस्या आखिर इतनी अधिक क्यों होती है। साथ ही मेरे इस खास प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद हैं स्टूडियो में दीपिका टंडन जी, आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज जिस चर्चा पर हम बात करेंगे वो चर्चा है महिलाओं में जो गर्भपात होता है। हालांकि देखा जाए तो बदलती लाइफस्टाइल में महिलाएं भी और पुरुष भी, साथ ही बच्चे भी जंक फूड्स का अधिक सेवन करते हैं। लेकिन अगर एक प्रेग्नेंट महिला इस चीज़ का अधिक सेवन करती हैं तो इससे उनकी सेहत के साथ साथ उनके पेट में पल रहे बच्चे पर भी काफ़ी नकारात्मक असर पड़ता है। लेकिन मेरा आपसे पहला सवाल ये है कि महिलाओं में गर्भपात होने के कारण क्या होते हैं?
देखिए, सबसे पहले तो मैं बता दूं कि महिलाओं में गर्भपात की समस्या इसलिए देखी जाती है क्योंकि अगर आपको किसी तरीके का तनाव है या आप खून की कमी है या आप ठीक तरह से खान-पान पे ध्यान नहीं देते हैं, तो ये समस्याएं बनती हैं, गर्भपात का कारण बन जाती हैं। कुछ ऐसा होता है कि हमारे चलने का तरीका, उठने बैठने का तरीका भी इन सब चीज़ों पर बहुत निर्भर भी करता है, क्योंकि जब हम गर्भ धारण करते हैं तो उस समय में हमारे अंदर एक बच्चा जो पल रहा होता है वो बहुत नाजुक होता है, क्योंकि उसके अंग बनने शुरू होते हैं और फर्स्ट मंथ से फोर मंथ्स के बीच में गर्भ धारण की जो समस्या है वो ज़्यादा देखी जाती है। ऐसे समस्या ऐसे समय में ही गर्भ धारण के केसेस ज़्यादा आते हैं, यानी कि गर्भपात के केसेस ज़्यादा आते हैं। ऐसे में देखा जाता है कि महिलाओं में गर्भपात ज़्यादा हो जाता है क्योंकि उनको सही तरीके से इस बात का आइडिया नहीं होता कि किस तरह का खान पान उनके लिए ज़रूरी है, किस तरीके से चलना फिरना बैठना उठना उनके लिए ज़रूरी है। और आज अगर आपने जंक फूड्स की बात करी है, जो महिलाएं जंक फूड्स का सेवन करती हैं ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, उनके लिए ये सबसे ज़्यादा हानिकारक है। उनके होने वाले बच्चे के मानसिक विकास के लिए बहुत ही हानिकारक है। उनके होने वाले बच्चे के लिए जो उनका शरीर बन रहा है अंदर, उसके लिए बहुत हानिकारक है। हो सकता है आपके इस तरह के खान पान से आपके बच्चा अपंग हो, हो सकता है कि आपके बच्चे का मानसिक विकास ना हो, वो आ, जैसे कि बोलते हैं कि नॉर्म एबनॉर्मल बच्चा जिसको बोलते हैं, यानी कि दिमाग में कमी आ जाना, ये कारण बन सकता है जंक फूड्स खाने का, क्योंकि जंक फूड्स के अंदर सिट्रिक एसिड की मात्रा इतनी ज़्यादा होती है जो आपको तो स्वास्थ्य समझ संबंधी समस्याओं से ग्रस्त करती है, साथ में आपके होने वाले बच्चे के ऊपर भी बहुत ही गलत प्रभाव डालती है।
बिल्कुल। बिल्कुल सही कहा दीपिका टंडन जी ने कि अगर आप अपनी सेहत का खास ख्याल नहीं रखती है, साथ ही अपनी डाइट में ऐसी चीज़ों को शामिल कर लेती हैं जो आपकी सेहत के साथ-साथ आपके पेट में यानी आपके गर्भ में पल रहे नवजात शिशु के लिए भी काफ़ी हद तक खतरनाक साबित होता है। अगर आप चाहती हैं कि गर्भपात ना हो और आपका बच्चा स्वस्थ जन्म ले तो आप इसके लिए अपनी डाइट का खास ख्याल रखें, साथ ही बाहर के जंक फूड से दूरियां बनाना शुरू कर दें। लेकिन हमेशा देखा जाता है कि लोग अपने करियर, खासतौर पर लड़कियां अपने करियर को बनाने के लिए एक उम्र के बाद शादी करती हैं, तीस के बाद कहें या फिर यूं कहें कि कुछ लड़कियां ऐसी होती हैं जो पैंतीस के बाद शादी करती हैं। लेकिन कहीं ना कहीं ये भी रीज़न होता है गर्भपात होने का, क्योंकि हर चीज़ की एक उम्र होती है। कहा जाता है कि ज़रूरत से ज़्यादा किसी भी चीज़ का सेवन जैसे आपकी सेहत पर नकारात्मक असर डालता है, ठीक उसी प्रकार से अगर एक समय के अनुसार आपने वो काम नहीं किया तो इससे आपकी सेहत के साथ साथ आपके बच्चे पर भी गंभीर असर पड़ता है, क्योंकि हमारी ह्यूमन बॉडी जो होती है वो प्राकृतिक होती है और प्राकृतिक का नियम कहला कहता है कि बदलाव करना। अगर आप समय के अनुसार नहीं चलेंगे तो आपका उम्र एक तरफ से ढलता चला जाता है और ढलने के साथ आपकी मांसपेशियां, साथ ही आपकी कई ऐसी चीज़ें नाजुक होनी शुरू हो जाती हैं जो जल्दी ही डैमेज हो जाती हैं और इससे आप उस चीज़ को अच्छे से कंसीव नहीं कर पाते। लेकिन मेरा अगला क्वेश्चन आपसे ये है दीपिका टंडन जी कि pregnancy conceive करने का जो कहते हैं एक उम्र क्या होती है जिसमें गर्भपात होने के चांसेस कम हो या फिर महिलाओं को उन दिक्कतों का सामना ना करना पड़े, जैसे कि आजकल नॉर्मल डिलीवरी होने की बजाय ऑपरेशन से डिलीवरी की जाती है, बच्चे को बाहर निकाला जाता है, बाद में पता चलता है कि बच्चों को या तो किसी चीज़ से ग्रसित है या फिर वो काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर है। तो आप दर्शकों को ये बता दीजिए कि pregnancy conceive करने का सही उम्र क्या होता है या फिर सही टाइम क्या होता है ये?
देखिए, अगर गर्भधारण की बात की जाए तो महिलाओं में अक्सर ये समस्या आज बहुत देखी जा रही है, क्योंकि महिलाओं में गर्भधारण देर से हो रहा है। इसके लिए इसके पीछे बहुत कारण है। कुछ-कुछ महिलाएं ऐसी भी हैं, हमने एक सर्वे किया था, उस सर्वे से हमें पता चला कि बहुत सारी महिलाएं, सत्तर प्रतिशत महिलाएं ऐसी हैं जो अपनी एक उम्र के बाद गर्भ को धारण कर पाती हैं। तो एक उम्र, जैसे कि आपने बताया कि एक उम्र के बाद अगर आप किसी चीज़ को धारण करते हैं, यानी कि गर्भ धारण करते हैं, तो उस उम्र में आकर आपकी जो कोशिकाएं धीरे-धीरे, जैसे-जैसे हमारा शरीर बढ़ता है, हमारी उम्र बढ़ती है, हमारे अंदर की कोशिकाएं धीरे-धीरे कमज़ोर होनी शुरू हो जाती हैं, हमारा स्टैमिना कमज़ोर होना शुरू हो जाता है। तो इस कारण भी, और महिलाओं में ये समस्या इसलिए भी ज़्यादा देखी जाती है क्योंकि महिलाओं के अंदर भी एक कमज़ोरी रहती है, वो जल्दी तनाव का शिकार भी हो जाती है, उनके ऊपर प्रेशर भी ज़्यादा होता है। और आज आप देख ही रहे हैं कि अधिकतर महिलाएं वर्किंग हैं, ऐसे हालात में हर दिन की भागदौड़, थकान की वजह से भी ये समस्याएं आनी शुरू हो जाती हैं।
बिल्कुल।
तो गर्भपात का कारण यही सारी चीज़ें बनती है। बाकी देर से गर्भ धारण होने का कारण ये है कि आप सबसे पहले तो अपने खान पान पे ध्यान दें और आप अपनी सेहत पे बराबर ध्यान दें, आप लगातार आराम पर भी ध्यान दें, आपको आराम करना भी ज़रूरी है। और सही उम्र यानी कि पच्चीस से तीस के बीच में एक स्वस्थ महिला का गर्भधारण हो जा हो जाना चाहिए, जिससे कि होने वाला बच्चा बिल्कुल स्वस्थ हो। क्योंकि अगर आप भी कमज़ोर हो जाएंगे तो आप, आप आपके होने वाले बच्चे के विकास में यानी कि उसके मानसिक विकास में भी समस्याएं आनी शुरू हो जाएंगी। बात जैसे कि आपने नॉर्मल डिलीवरी और सिजेरियन की की है, तो सिजेरियन से ये होता है कि जब आप नेचुरल तरीके से बच्चे को बर्थ नहीं होता है, नेचुरल तरीके से बच्चे का बर्थ नहीं होता है, उसके हाथ पैरों की मूवमेंट नहीं होती, क्योंकि सिजेरियन में होता है कि उसको पेट के रास्ते निकाल दिया जाता है, बच्चा अपने आप ही अपने तरीके से मूवमेंट नहीं कर पाता।
बिल्कुल
और नॉर्मल डिलीवरी में होता है कि बच्चा अपने ही मूवमेंट्स के थ्रू बाहर आता है। तो उससे ये सम, बच्चे में देखा जाता है कि जो बच्चे नॉर्मल डिलीवरी होती है, उस नॉर्मल डिलीवरी में देखा जाता है कि बच्चा हर तरीके से एक्टिव होता है। और जो सिजेरियन डिलीवरी हुई भी होती है, क्योंकि सिजेरियन डिलीवरी में भी ऐसा होता है कि कुछ समय ऐसा भी होता है, सिजेरियन के कारण ये होता है कि अगर कोई समस्या आ गई है, बच्चा नॉर्मल नहीं हो पा रहा है, तो होता है कि कभी कभी जल्दी भी हो जाता है, प्री मेच्योर बेबी भी होता है। तो यही समस्या बच्चे के विकास के लिए बहुत ही नकारात्मक असर डालती हैं। और गर्भधारण का जो सही समय है, अगर बात की जाए कि कुछ महिलाओं की एक शिकायत ये रहती है कि हमें ये नहीं पता कि किस समय में हमें गर्भधारण करना चाहिए, तो जो आपके पीरियड्स स्टार्ट होते हैं, पीरियड्स स्टार्ट होने से जो डे, डे आप काउंट करती हैं, फोर्टीन व डे आपके होता है जो आपके अंडों को अंदर डेवलप करता है, आपके अंडों को बाहर निकालता है, वो सही समय होता है। उस दरमियान बारह से चौदह दिन के बीच में आप गर्भ धारण कर सकती हैं आसानी से। आप सिर्फ सहवास करने से ही ऐसा नहीं है कि गर्भ धारण हो जाता है, सहवास तो हम किसी टाइम के बिना भी करते हैं, सहवास का कोई समय नहीं होता है। लेकिन अगर आपको सही समय में गर्भ धारण करना है, अगर आपको ये नहीं पता है कि गर्भ धारण करने का सही समय क्या है, अगर आप गर्भ धारण नहीं कर पा रही हैं, तो सही समय है कि पीरियड्स जिस दिन आपके स्टार्ट होते हैं उसके फर्स्ट डे से आप डे काउंट करना शुरू कर दें, बारह से चौदह के दिन के बीच में आप गर्भ धारण कर सकती हैं।
बिल्कुल सही कहा दीपिका टंडन जी ने, क्योंकि अगर आप गर्भ धारण करने में दिक्कत होती है तो आप पीरियड्स से दिल दिन को काउंट करना स्टार्ट कर दें, उसके थ्रू अगर आप आसानी से गर्भ धारण कर सकती हैं। और साथ ही आपको दीपिका टंडन जी ने बताया कि पच्चीस से तीस की उम्र होती है जो महिलाओं के अगर गर्भ धारण करती हैं तो उनका बच्चा स्वस्थ पैदा होता है, साथ ही बिना ऑपरेशन के नॉर्मल डिलीवरी हो सकती है, क्योंकि तीस के बाद महिला हो या पुरुष उनकी उम्र ढलनी शुरू हो जाती है, साथ ही मांसपेशियां कमज़ोर हो जाती हैं। लेकिन अगर तीस के बाद भी अगर आप डिलीवरी करती हैं या फिर प्रेग्नेंट होती हैं तो कोई ज़्यादा असर नहीं पड़ता, क्योंकि आ, पैंतीस तक नॉर्मल हो सकता है?
उस समय में ऐसा होता है कि आपको अपने खान-पान पे विशेष ध्यान देने की ज़रूरत होती है, साथ ही साथ डॉक्टर की परामर्श साथ-साथ लेते रहें, जो वो इंस्ट्रक्शंस आपको देते हैं आप उसको फॉलो करें, क्योंकि अगर आप अपने खान-पान पे ध्यान देंगे, अगर आप स्वस्थ रहेंगे तो आपका होने वाला बच्चा स्वस्थ रहेगा।
बिल्कुल।
दूसरा, मैं दर्शकों को एक बात और बताना चाहूँगी कि जिस समय में आप गर्भ धारण करना चाहती हैं, जो कि मैंने आपको टाइम बताया कि पीरियड से ट्वेल्व टू फोर्टीन डेज के बीच में आप गर्भ धारण कर सकती हैं, उस समय में आप गर्म चीज़ों का सेवन ना करें, क्योंकि गर्म चीज़ों के सेवन के कारण आपको गर्भ धारण करने में समस्या आएगी। ऐसे समय में मतलब कि ये ऐसा नहीं है कि आपको गर्म खाना नहीं खाना है, गर्म खाना खाना है, लेकिन जिन चीज़ों की तासीर गर्म होती है उन चीज़ों का सेवन ना करें, जैसे गुड़ हो गया, जैसे तिल हो गए, या फिर आप नॉन वेज हो गया, क्योंकि ये भी गर्म होता है, क्योंकि इनकी तासीर गर्म होती है।
बिल्कुल। गर्म होते हैं।
ऐसी बहुत सारी अनेक चीज़ें हैं जिनकी तासीर गर्म होती है, तो आप गर्म चीज़ों का सेवन उस समय में ना करें। गर्भ धारण होने के बाद दो महीने बाद, तीन महीने बाद जब एक स्ट्रॉन्ग अंदर बेबी बनना शुरू हो जाता है, उसके बाद आप गर्म चीज़ों का सेवन कर सकते हैं, वो भी उतनी मात्रा में जो कि आपके बच्चे को नुकसान ना पहुंचाए।
बिल्कुल सही कहा दीपिका टंडन जी ने। अगर आप गर्भ धारण करती हैं तो इन बातों का खास ख्याल रखिए कि आप ऐसी चीज़ों का सेवन ना करें जो आपके बच्चे पर नकारात्मक असर डालती हों या फिर आप डिलीवरी या फिर आप प्रेग्नेंट ना हो पाए। और बेहतर होगा अगर आप पच्चीस से तीस के बीच में अपना एक नया लाइफ शुरू कर सकती हैं या फिर गर्भ धारण कर सकती हैं, क्योंकि ये उम्र बेहद ही नाजुक होती है। इसमें आप स्वस्थ भी रहती हैं और आपका होने वाला बच्चा भी काफ़ी हद तक सेहतमंद रहता है। और जाते जाते आपको बताते चलें कि आप अपनी सेहत का खास ख्याल रखें और ख़ास तौर पर महिलाओं की बात की जाए तो महिलाएं प्रेगनेंसी के दौरान या फिर उससे पहले भी या फिर यूँ कहें कि डिलीवरी के बाद भी अपनी सेहत का खास ख्याल रखें और अपनी डाइट में ऐसी चीज़ों को शामिल करें जिससे आपकी सेहत तो तंदुरुस्त बने, साथ ही आपके बच्चे भी सेहत भी काफ़ी हद तक सेहतमंद बने। आज के इस खास प्रोग्राम में इतना ही। साथ ही मैं पहले दीपिका रंजन जी का शुक्रिया अदा करूंगी क्योंकि उन्होंने मेरे साथ सहयोग दिया और आपको बताया है कि प्रेगनेंसी कंसीव करने का सही टाइम क्या होता है और एक उम्र क्या होती है जिससे आप एक नॉर्मल बच्चे को जन्म दे सकती हैं।
रानी जी, मैं अपनी महिलाओं दर्शकों से एक बात और कहना चाहूँगी कि अगर आप हमें अपनी समस्याएं हमारे कमेंट बॉक्स में लिख भेजें तो हम आपकी समस्याओं का निवारण लेके ज़रूर हाजिर होंगे। और आज के इस प्रोग्राम में आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, खासतौर से महिलाएं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको इस चीज़ से क्या फ़ायदा हुआ। और अगर आप आपकी कोई और भी समस्या है, अगर आप जानना चाहती हैं, उसका निजात पाना चाहती हैं, तो आप मुझे लिख भेजें, मैं उस पर रिसर्च करके उसका निजात लेके आपके सामने अगली वीडियो में ज़रूर हाजिर होंगी।
जी बिल्कुल, आज के इस खास प्रोग्राम में इतना ही। एक बार फिर से मुलाकात होगी एक नए प्रोग्राम के साथ, एक नई टॉपिक के साथ। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त और हमारे चैनल यानी cureyen Ayurveda को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आप चाहते हैं कि हर लेटेस्ट अपडेट आप तक पहुंचे तो आप उसके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। नमस्कार।